दोस्तों, अगर आप भी अपने instagram account को डीएक्टिवेट करना चाहते हैं या फिर आप डिलीट करना चाहते हैं तो दोनों ही तरीके आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने instagram account को डीएक्टिवेट कैसे कर सकते हैं और डिलीट कैसे कर सकते हैं। तो आज की इस video में मैं आपको सबसे आसान और शॉर्टकट तरीका बताऊंगा जिससे आप एक मिनट में अपने instagram account को डीएक्टिवेट भी कर सकते हैं और उसको डिलीट भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, video को शुरू करते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको अपने instagram account में जाना है। instagram account में जाने के बाद यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ थ्री लाइन दिखाई देगी, आपको थ्री लाइन में जाना है। थ्री लाइन में जाने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा सेटिंग, आपको सेटिंग में जाना है और जैसे आप सेटिंग पे क्लिक करोगे तो आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा, तो चलिए मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है हेल्प, आपको हेल्प में जाना है। इसके बाद यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको फोर्थ नंबर पर एक ऑप्शन दिखाई देगा हेल्प सेंटर, आपको हेल्प सेंटर में जाना है। हेल्प सेंटर में जाने के बाद आपके सामने नया पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर भी आपको थ्री लाइन दिखाई देगी, आपको थ्री लाइन में जाना है। थ्री लाइन में जाने के बाद यहाँ पर आपको फिर से काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। तो अब आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा मैनेज your account, आपको मैनेज your account में जाना है। मैनेज your account में जाने के बाद आपको यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई देंगे और यहाँ पर लिखा हुआ है डिलीट your account, आपको डिलीट your account में जाना है। यहीं से आप अपने instagram account को डिलीट भी कर सकते हैं और डीएक्टिवेट भी कर सकते हैं। तो डिलीट और डीएक्टिवेट कैसे करना है, दोनों ही तरीके आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा। तो मैं यहाँ से डिलीट your account पे क्लिक कर देता हूँ और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन दिखाई देंगे, temporary deactivate your Instagram account, delete your Instagram account और access and download your information on Instagram. तो काफ़ी सारे लोग यहीं पर कंफ्यूज हो जाते हैं कि उन्हें अपने instagram account को डिलीट कैसे करना है और डीएक्टिवेट कैसे करना है, क्योंकि ना तो उन्हें यहाँ पर डिलीट वाला ऑप्शन दिखाई देता है और ना ही उन्हें यहाँ पर डीएक्टिवेट वाला ऑप्शन दिखाई देता है। तो दोनों ऑप्शन कहाँ पर मिलेंगे, किस तरह से आप डीएक्टिवेट कर सकते हैं और किस तरह से आप डिलीट कर सकते हैं, आपको ध्यान से देख लेना है। काफ़ी सारे लोग अपने instagram account को डिलीट करने के लिए यहाँ से डिलीट your instagram account में जाते हैं और उसके बाद उन्हें यहाँ पर डिलीट करने का कोई भी ऑप्शन शो नहीं होता है। तो यहाँ से आप अपने instagram account को डिलीट नहीं कर सकते हैं और ना ही आप यहाँ से अपने instagram account को डीएक्टिवेट कर सकते हैं। तो डीएक्टिवेट और डिलीट कैसे करना है, इसके लिए आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा temporary deactivate your Instagram account, आपको इसमें जाना है और इसमें जाने के बाद आपको हल्का सा स्क्रॉल डाउन करना है और हल्का सा स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा डिलीट your Instagram account. जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको यहाँ पर ब्लू कलर में एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा डिलीट your Instagram account, आपको इसमें जाना है और इसमें जाने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर लिखा हुआ है एंड्रॉयड ऐप हेल्प, आपको इसमें जाना है। इसमें जाने के बाद यहाँ पर आपको ढेर सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर लिखा हुआ है मोबाइल ब्राउज़र हेल्प, आपको इसमें जाना है।
तो यहीं से आप अपने instagram account को delete भी कर सकते हैं और डीएक्टिवेट भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि आपको delete कैसे करना है, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आपको deactivate कैसे करना है। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है delete your account, आपको इसमें जाना है। इसमें जाने के बाद सबसे पहले तो आपको यहाँ से कोई भी एक रीज़न चूज़ कर लेना है कि आप अपने instagram account को क्यों delete करना चाहते हैं। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है why do you want to delete, तो यहाँ से आपको कोई भी रीज़न चूज़ कर लेना है। यहाँ पर आपको काफ़ी सारे रीज़न दिखाई देंगे, तो मैं यहाँ से कोई भी रीज़न चूज़ कर लेता हूँ। रीज़न चूज़ करने के बाद यहाँ पर आपसे पासवर्ड डालने के लिए बोला जाएगा, तो आपके instagram account का जो भी पासवर्ड है तो वो पासवर्ड आपको यहाँ पर डाल देना है। और पासवर्ड डालने के बाद यहाँ पर आपको delete वाला ऑप्शन दिखाई देगा, आपको delete पे क्लिक कर देना है। delete पे क्लिक करने के बाद आपका जो instagram account है वो delete हो जाएगा। लेकिन अगर आप delete की जगह अपने instagram account को deactivate करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ एक ऑप्शन दिखाई देगा टेम्परेरी deactivate, आपको इसमें जाना है। और इसमें जाने के बाद आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर भी आपसे रीज़न चूज़ करने के लिए बोला जाएगा, तो यहाँ से आपको कोई भी रीज़न चूज़ कर लेना है। रीज़न चूज़ करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको यहाँ पर भी अपने instagram account का पासवर्ड डाल देना है। पासवर्ड डालने के बाद यहाँ पर लिखा हुआ है टेम्परेरी deactivate account, आपको इस पर क्लिक कर देना है। और इस पर क्लिक करने के बाद आपका जो instagram account है वो डीएक्टिवेट हो जाएगा। और उसके बाद अगर आप इसको बाद में कभी भी रीएक्टिवेट करना चाहते हैं, इसको फिर से चलाना चाहते हैं, तो आप कभी भी अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डालकर इसको लॉगिन कर सकते हैं। उसके बाद आपका जो instagram account है वो रीएक्टिवेट हो जाएगा और आप उसको फिर से यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों आप भी इसी तरीके से अपने instagram account को delete भी कर सकते हैं और आप deactivate भी कर सकते हैं।